आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो, इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है a white crystalline solid A on boiling with caustic soda solution gives a gas B which on passing through an alkaline solution of potassium tetraiodomercurate two solution gives a brown PPT. तो ये क्वेश्चन बड़ा है तो हम इसको पार्ट्स में करेंगे। तो सबसे पहले जो हमें ये लाइन दी हुई थी हम उसको देख लेते हैं। तो इन्होंने क्या दिया हुआ है, हमको एक वाइट सॉलिड दिया है ए वाइट। अब आ, इसको हम क्या करते हैं, बॉईल करते हैं caustic soda solution के साथ में। तो NaOH के साथ में बॉईल किया हुआ है। तो उसके बाद यहाँ पे गैस बी निकलती है, ये गैस है वो, ये जो गैस है इसको जब हम पास करते हैं alkaline solution of potassium tetraiodomercurate, तो पोटेशियम टेट्राआयोडोमर्क्यूरेट मतलब K two H G I four का अल्कलाइन सोल्यूशन है, ओ एच नेगेटिव है मतलब इसमें। तो यहाँ पर जब इस सोल्यूशन से हम इस गैस को पास करते हैं तो हमें ब्राउन ppt मिलती है, ब्राउन ppt। अब उसके बाद बोला है a substance A, the substance A on heating. अब इस सब्सटेंस को जब हम हीट करते हैं तो हमको क्या मिलता है, एक न्यूट्रल गैस सी मिलती है। और ये जो गैस है हम इसकी जितनी प्रॉपर्टीज़ दी हुई हैं वो सब लिख लेते हैं। ये न्यूट्रल है, इनर्ट एट रूम टेम्परेचर है और and reactive in presence of catalyst, मतलब रूम टेम्परेचर पर इनर्ट है बट अगर catalyst इसमें डालते हैं तो यहाँ पे लिख देते हैं reacts, reacts in presence of catalyst and does not give brown fumes with nitric oxide. तो no brown fumes with NO, nitric oxide मतलब NO। Okay, तो अब हमें इस गैस का जो सारे ही कैरेक्टरिस्टिक हैं वो पता चल गए हैं। तो अब हम वन बाय वन जो इसके नीचे हमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं हम वो देखते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने बोला सब्सटेंस ए इज़, तो ये हम सबसे लास्ट में देखेंगे। सबसे पहले हम गैस सी के बारे में देख लेते हैं जिसके हमें सारे कैरेक्टरिस्टिक दिए हुए हैं। तो गैस सी जो है उसके बारे में इन्होंने बोला है सबसे पहले न्यूट्रल है। तो इन चार ऑप्शन में से जो न्यूट्रल गैसेस हैं वो है एन टू ओ, एन ओ और एन टू। ये तीनों ही गैसेस जो हैं ये न्यूट्रल गैसेस हैं। ओके, और साथ ही में जो ऑक्सीजन है ये भी एक न्यूट्रल गैस है। नाइट्रोजन की ये दोनों न्यूट्रल ऑक्साइड्स होती हैं, N two and O two दो, ये दोनों भी न्यूट्रल होती हैं, तो ये सभी न्यूट्रल हैं। उसके बाद इन्होंने बोला है कि इनर्ट, तो ऑक्सीजन जो है वो तो रिएक्ट करती है और जो नाइट्रोजन ये nitric oxide है ये भी रिएक्टिव है, पर एन टू ओ और एन टू, ये नाइट्रस ऑक्साइड और नाइट्रोजन ये दोनों ही इनर्ट गैसेस हैं, ये दोनों रिएक्टिव हैं और ये दोनों इनर्ट हैं। ओके, तो अब यहाँ पर हमारे पास दो पॉसिबिलिटी है, नाइट्रस ऑक्साइड भी आंसर हो सकता है और एन टू भी हो सकता है। बट यहाँ पर इन्होंने दो चीज़ें और दी हैं कि जो गैस है वो रिएक्ट करती है प्रेजेंस ऑफ catalyst और ब्राउन फ्यूम्स नहीं देती है एनओ के साथ में। तो, अ, तो अगर ये ब्राउन फ्यूम्स नहीं देती है एनओ के साथ में तो हमारे पास जो एन टू ओ है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ऐसा होता है। ओके, वैसे तो ये इनर्ट होती है बट इसके बाकी के जो रिएक्शंस होते हैं वो आ, वो काफ़ी ही आ, ऐसे रिएक्शन होते हैं जिसमें जो ये ऑक्सीजन है ये वाला बॉन्ड थोड़ा सा कमज़ोर होता है, ये ब्रेक हो जाता है और ये जो ऑक्सीजन है इसके डोनेशन से इसके रिएक्शंस होते हैं। तो इन्होंने क्या बोला कि जो गैस है वो एनओ के साथ में ब्राउन फ्यूम्स नहीं देती है। जब हम इसको एनओ के साथ में रिएक्ट करवाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाता है, इसमें से एन टू इवॉल्व हो जाती है और जो ये ऑक्सीजन है ये एन ओ के साथ में जाकर एन ओ टू बना लेता है और ये जो एन ओ टू बनती है ये गैस ये ब्राउन कलर की होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो एन टू ओ है वो तो एन ओ के साथ में ब्राउन फ्यूम्स दे रही है और इन्होंने बोला कि जो गैस सी है वो ब्राउन फ्यूम्स नहीं देगी एन, एन ओ के साथ में। इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें से जो गैस सी है वो एन टू होगी क्योंकि ये इनर्ट भी है रूम टेम्परेचर पर, न्यूट्रल भी है और जो है ब्राउन फ्यूम्स नहीं देती है एनओ के साथ में। और एक और चीज़ जो इन्होंने बोली है प्रेजेंस ऑफ catalyst, ये रिएक्ट करती है। तो अगर हम देखें कि जो अमोनिया का फॉर्मेशन होता है जिसमें हम एन टू और एच टू का रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पर हमारे पास आयरन एज अ catalyst होता है और यहाँ पर एन एच थ्री का फॉर्मेशन हो जाता है। ओके, तो इसको बैलेंस कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, नाइट्रोजन वैसे रिएक्ट नहीं करती है पर आयरन एज अ catalyst जब प्रेजेंस प्रेजेंट था यहाँ पे तो उसने अमोनिया का फॉर्मेशन कर लिया हाइड्रोजन के साथ में रिएक्ट करके। तो ये सारे ही जो हमें कंडीशंस दिए हुए हैं यहाँ ऊपर वो सारे ही कंडीशंस जो है नाइट्रोजन फॉलो कर रही है। इसका मतलब हमारी जो गैस है वो नाइट्रोजन है। ओके, तो डी हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। उसके बाद आ, हम गैस बी के बारे में देखते हैं। गैस बी इन्होंने पूछा है कि द गैस बी इज़, तो यहाँ पर हमें ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं, H two S, N H three, H C L और सी ओ टू। तो हम गैस बी का आप देखते हैं। तो गैस बी के बारे में इन्होंने क्या बोला हुआ है, गैस बी में जब हम K two H G I four डालते हैं और K two H G I four का अ, अ, जो है ये basic सोल्यूशन है, अल्कलाइन सोल्यूशन है, जब उसको डालते हैं तो यहाँ पर ब्राउन ppt मिलती है। तो ये जो K two H G I four in presence of O H negative है, इसको हम नेस्लर्स रिएजेंट बोलते हैं। और नेस्लर्स रिएजेंट जो होता है इसका जो मेन यूज़ होता है वो होता है जो अमोनिया गैस है उसके आइडेंटिफिकेशन के लिए। इसमें होता क्या है कि हमारे पास जो अमोनिया गैस या फिर अमोनियम आयन अगर प्रेजेंट होता है तो इसमें जब हम नेस्लर्स रिएजेंट डालते हैं, नेस्लर्स रिएजेंट का फॉर्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है, जब नेस्लर्स रिएजेंट इसमें डाला जाता है तो यहाँ पर एक कंपाउंड फॉर्म होता है जिसका फॉर्मूला होता है H G O H G I N H two, और ये कंपाउंड जो होता है ये ब्राउन कलर का होता है, चॉकलेट ब्राउन कलर का होता है, ये ppt होती है। इसका नाम होता है iodide, iodide of Millon's base. Okay, तो ये आयोडाइड ऑफ मिलन्स बेस किस गैस से बनती है? अमोनिया गैस से बनती है। ये बहुत ही फेमस रिएक्शन है। तो ये जो आ, हम हमें गैस बी दी हुई है यहाँ पे, वो क्या हो जाएगी? अमोनिया गैस हो जाएगी। यहाँ पर गैस बी का इन्होंने रिएक्शन दिया हुआ है, ये वाला ब्राउन ppt वाला। तो ये कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है जो सिर्फ अमोनिया गैस देती है। तो यहाँ पर जो हमारा गैस बी है वो क्या हो जाएगी? अमोनिया गैस हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? अमोनिया। उसके बाद इन्होंने तीसरा सब्सटेंस जो हमें दिया, तीसरा क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो ये है कि सब्सटेंस ए क्या है। तो सब्सटेंस ए क्या कर रहा था? पहली बात तो सब्सटेंस ए वाइट है, उसके बाद उसको हीट करने पर हमें नाइट्रोजन मिलता है और उसके उसको एन ए ओ एच से रिएक्ट करवाने पे हमें अमोनिया गैस मिलती है। तो यहाँ पर हम देख लें कि हीट करने पर हमें जो है नाइट्रोजन किस में किस में नाइट्रोजन गैस किस में किस में मिलती है। तो इसको देखने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन। यहाँ पर हमें ये जो दो दिए हुए हैं, ये तीन दिए हुए हैं, हम इन सब के ही हीट के रिएक्शंस देखेंगे। तो सबसे पहले हमको क्या दिया हुआ है, N H four C L दिया हुआ है। तो N H four C L को जब हम हीट करते हैं तो यहाँ पर हमें N H three plus H C L मिलता है। तो यहाँ पर हमें अमोनिया गैस मिल रही है। ओके, अब यहाँ पर हमें अमोनिया मिला। अब जो दूसरा यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है वो अमोनियम नाइट्रेट दिया और अमोनियम नाइट्राइट दिया हुआ है। तो इनकी भी हम हीट की सबकी रिएक्शन देखते हैं एंड then उसके बाद ये चेक करेंगे कि किसमें कौन हमारी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पर हमें मिलता है H two O plus N H three, sorry not N H three, N two O. Okay, यहाँ पर हमें क्या क्या मिलता है? हमें यहाँ पर एन टू ओ मिलता है और एच टू ओ मिलता है। उसके बाद हमें अमोनियम नाइट्राइट दिया हुआ है N H four N O two. तो N H four N O two को जब हम हीट करते हैं तो हमें मिलता है H two O plus N two. उसके बाद लास्ट में इन्होंने दिया हुआ है एन ए एन ओ थ्री। तो एन ए एन ओ थ्री को जब हम हीट करते हैं, एन ए एन ओ थ्री को जब हीट करते हैं तो हमें मिलता है N A N O two plus O two. तो यहाँ पर हमने देख लिया कि इन सब में कौन सी गैसेस जो हैं वो इवॉल्व हो रही हैं। इसमें इन्होंने क्या बोला था कि गैस सी इवॉल्व होती है ए को हीट करने पर, तो और गैस सी हमारी क्या आई थी? नाइट्रोजन गैस आई थी यहाँ पर, यहाँ पर नाइट्रोजन गैस गैस सी आई थी। तो जिसमें नाइट्रोजन गैस निकल रही है वही हमारा आंसर होगा। तो यहाँ पर अमोनियम नाइट्रे नाइट्राइट में हमें नाइट्रोजन गैस निकल रही है, तो हमारा जो कंपाउंड ए है वो अमोनियम नाइट्राइट होगा। अब जो दूसरा रिएक्शन इन्होंने एन ए ओ एच के साथ में दिया हुआ है, तो एन ए ओ एच के साथ में रिएक्शन करने पर एन एच थ्री गैस सिर्फ उन कंपाउंड्स में निकलती है जिसमें जो कैटायन होता है वो अमोनियम आयन होता है। तो हमारे सारे ही ऑप्शन जो यहाँ पर दिए हुए हैं सब में जो कैटायन है डी वाले को छोड़ के वो अमोनियम आयन है। तो डी तो इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसमें अमोनियम आयन भी नहीं है, बाकी इन सब में अमोनियम आयन है, पर एन टू गैस सिर्फ N H four N O two में से निकल रही है। तो हमारा जो सब्सटेंस ए है वो सी वाला N H four N O two हो जाएगा। तो हमने सारे ही आंसर्स देख लिए हमारे। ए जो ऑप्शन है उसका एक फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा अमोनियम नाइट्राइट है, गैस सी जो है वो एन टू गैस है और गैस बी क्या है एन एच थ्री।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।